अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं Raisa Shaikh स्वागत करती हूँ आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हमारी प्रीवियस वीडियो में हमने आपको बताया था कि कॉन्वोकेशन form filling के लिए कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं और उसके बेसिक डिटेल्स भी हमने एक्सप्लेन किए थे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कॉन्वोकेशन का ऑनलाइन फॉर्म मोबाइल से, लैपटॉप से, पीसी से कैसे फिल करना है। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है दोस्तों। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पे आपको एकदम करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ वो देख लीजिए। उस वीडियो में हमने डॉक्यूमेंट्स बताए हैं, वो डॉक्यूमेंट्स आपको लेके बैठने हैं फॉर्म फिल करते वक्त। दोस्तों, ये वीडियो थोड़ी लॉन्ग होने वाली है, लेकिन एंड तक ज़रूर देखिए। यहाँ पे आपको कॉन्वोकेशन का फॉर्म कैसे डिटेल में फिल करना है इसके बारे में मैं इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ। सबसे पहले आप इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस देख लो उस वीडियो में क्या क्या कॉपीज़ हमें लगने वाली हैं। फाइनल ईयर की मार्क लिस्ट रिसिप्ट हमें लगेगी, बैंक के डिटेल्स हमें लगेंगे, वो सब आप वो वीडियो में पहले देख लो। अब दोस्तों, अब आप कॉन्वोकेशन का फॉर्म फिल करने जा रहे हो, उसके लिए सेपरेट यूज़र नेम रहेगा। आपने पहले अपना पी आर एन नंबर डाल के वहाँ पे न्यू यूज़र का रजिस्ट्रेशन कर लिया, आपको वहाँ पे एक यूज़र नेम प्रोवाइड किया जाएगा। ईच कैंडिडेट को सेपरेट यूज़र नेम प्रोवाइड किया जाएगा। आपने अगर फॉर्म फिल किया है और सबमिट किया है, उसके बाद में आपको फॉर्म दोबारा से सबमिट करने नहीं आएगा। इसलिए दोस्तों, कॉन्वोकेशन का फॉर्म हमें बहुत ही केयरफुली फिल करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे दूसरा कोई चांस नहीं है। कॉन्वोकेशन के लिए फॉर्म filling का स्टेप फर्स्ट रहेगा न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर कॉन्वोकेशन। हमें सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। For creating new user click on the new registration for convocation button. जो बटन है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर कॉन्वोकेशन, इस बटन पर आपको क्लिक करना है न्यू यूज़र का रजिस्ट्रेशन करने के लिए। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। तो स्टेप टू रहेगा स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कॉन्वोकेशन। आपके सामने एक ऐसी विंडो आएगी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कॉन्वोकेशन की, उसमें आपको अपना यूज़र नेम एंटर करना है, यूज़र नेम आपको बनाना है अपना। उसके बाद आपको अपना पासवर्ड भी बनाना है। पासवर्ड बनाने के रूल्स हैं, एटलीस्ट सिक्स कैरेक्टर्स का होना चाहिए और उससे ज़्यादा आप यूज़ कर सकते हो। एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, एक स्मॉल लेटर होना चाहिए और एक सिंबल और स्पेशल कैरेक्टर वहाँ पे होना चाहिए। इतना कर लेने के बाद दोबारा अपना पासवर्ड टाइप करो। उसके बाद सबमिट जो बटन है उस पर आपको क्लिक करना है।
उसके बाद आता है स्टेप थ्री। स्टेप थ्री है लॉगिन पेज। आपके साथ सामने ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, उसमें आपको आपका यूज़र नेम एंटर करना है, उसके बाद आपका पासवर्ड एंटर करना है, उसके बाद आपको एक सिक्योरिटी कोड दिखाया जाएगा, वो करेक्टली आपको सिक्योरिटी कोड जैसा है वैसा ही उस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद आपके सामने एक चेक बॉक्स है, I have read all the instructions and so on, उसको आपको पहले चेक करना है, यानी कि वहाँ राइट कर देना है और उसके बाद आपको लॉगिन बटन पर क्लिक करना है। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हो तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आपको पासवर्ड चेंज करने आएगा, या फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है तो आप हेल्प कॉर्नर भी यूज़ कर सकते हो, हेल्प लिंक्स भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपका पासवर्ड भूल गया है या फिर फॉरगेट हो गया है तो आपको क्या करना है, फॉरगेट पासवर्ड के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको हेल्प डेस्क से कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी, वो इन्फॉर्मेशन आपको फिल कर देनी है। आपका रजिस्टर्ड नंबर वहाँ पे फिल कर देना है। इन्फॉर्मेशन क्या रहेगी, आपका यूज़र नेम आपको वहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको वहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद सबमिट बटन पर आप लोग क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके जो पासवर्ड डिटेल्स हैं, वो जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपने प्रोवाइड किया था उस पर एक टेक्स्ट मैसेज आएगा, उसमें आपके पासवर्ड डिटेल्स आपको सेंड किए जाएंगे। उसके बाद आता है स्टेप फोर। स्टेप फोर क्या है, कॉन्वोकेशन रजिस्ट्रेशन एंट्री। यहाँ पे आपको टाइप सिलेक्ट करना है। आपके सामने पहले एक ऐसा कॉन्वो इंटरफेस दिखाई दिएगा, उसमें dashboard, convocation form, grievance form और लॉगआउट के ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। आप करंटली जब लॉगिन करोगे तो डैशबोर्ड पे रहोगी, आपको कॉन्वोकेशन फॉर्म सिलेक्ट कर लेना है मेन्यू में से। उसके बाद कॉन्वोकेशन की रजिस्ट्रेशन एंट्री आपको सिलेक्ट कर लेनी है। अगर आप रेगुलर या फिर डिस्टेंस स्टूडेंट हो, आपके पास पी आर एन नंबर है तो आपको पहला टाइप सिलेक्ट कर लेना है, P R N number regular distance student. उसके बाद अगर आप एम फिल या पी एच डी के स्टूडेंट हो तो आपको सेकंड ऑप्शन सिलेक्ट कर ला कर लेना है। अगर आप ऑटोनोमस कॉलेज के स्टूडेंट हो तो स्टूडेंट ऑफ ऑटोनोमस कॉलेज करके थर्ड ऑप्शन है, उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप इम्प्रूवमेंट ऑफ क्लास के स्टूडेंट हो तो आपको student of improvement of class का फोर्थ ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप इनमें से कोई भी नहीं हो तो आपको manual application for other than student ये फिफ्थ ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों ये ऑप्शन अच्छे से देख के सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है।
अब जानते हैं जो स्टूडेंट रेगुलर या फिर डिस्टेंस स्टूडेंट है, जिनके पास पी आर एन नंबर है, वो कॉन्वोकेशन का फॉर्म कैसे भरेंगे। उन्हें अपना पी आर एन नंबर के फील्ड में अपना P R N number enter कर देना है। उसके बाद टैब की प्रेस कर देनी है, आपके वहाँ पे इंफॉर्मेशन फिल हो जाएगी। जिस जिस फील्ड के सामने यानी कि P R N number, full name, mother name, इनके सामने रेड स्टार लगा हुआ है, वो कंपलसरी फील्ड है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद आपका फ़ोटो वहाँ पे अगर नहीं दिख रहा है तो आप अपना फ़ोटो भी अपलोड कर सकते हो। अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो यूनिवर्सिटी को आपने दिया था वही आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद अपना ईमेल आईडी भी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। अब आपको अपना डिग्री टाइप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना पड़ेगा। आपको डिग्री कॉलेज में से चाहिए, पोस्ट से चाहिए या फिर यूनिवर्सिटी में से चाहिए। अगर आपको डिग्री कॉलेज में से चाहिए तो थ्रू कॉलेज का ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको डिग्री पोस्ट से चाहिए तो सेकंड ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। अगर आप डिस्टेंस स्टूडेंट हो तो आपको बाय पोस्ट और इन यूनिवर्सिटी ये दो ऑप्शन सेलेक्ट कर लेने होंगे। और अगर आप डिग्री यूनिवर्सिटी में से लेना चाहते हो तो आपको यून इन यूनिवर्सिटी का ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना पड़ेगा। ये इन यूनिवर्सिटी का जो ऑप्शन है वो सिर्फ यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट और एम फिल और पी एच डी के स्टूडेंट को ही अप्लाई किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद ब्रांच आपको सिलेक्ट कर लेनी है, आपको टू ब्रांचेस वहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। अब आपको अपने बैंक डिटेल्स यहाँ पे फिल कर देने हैं। बैंक नेम में आपके बैंक का नेम फिल कर दीजिए। उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर प्रोवाइड कर दीजिए। बैंक अकाउंट नंबर प्रोवाइड कर देने के बाद अपने आप आपका नेम वहाँ पे शो किया जाएगा। आपका नेम करेक्ट है क्या चेक कर लीजिए। उसके बाद अपने बैंक का I F S C code वहाँ पे आपको एंटर कर देना होगा। उसके बाद आप, आपकी जहाँ बैंक जहाँ पे लोकेटेड है वो एड्रेस आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो। उसके बाद आपको सिटी एंटर कर देनी है, आपका तालुका एंटर कर देना है और आपका डिस्ट्रिक्ट भी वहाँ पे एंटर कर देना है। इतना सब होने के बाद आपको अपना स्टेट यानी कि महाराष्ट्र यहाँ पे एंटर कर देना है और उसके बाद अपना पिन कोड भी यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। ये सब प्रोसेस हो जाने के बाद अच्छे से चेक कर लीजिए। उसके बाद ही आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देने के बाद आपको एक अलर्ट मैसेज वहाँ पे दिखाई दिया जाएगा, are you sure to submit, no cancel और यस के ऑप्शन यहाँ पे दिख रहे हैं। आपको यस के बटन पर क्लिक कर देना है। आप यस के बटन पर क्लिक कर दोगे तो आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सेव हो जाएगा और आपको अपना एप्लीकेशन आईडी मिल जाएगा। इतना सब होने के बाद अब आप पेमेंट कर सकते हो।
यस के बटन पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने एक मैसेज आ जाएगा, please note this application number for further reference. आगे के रेफरेंस के लिए आपको ये एप्लीकेशन आईडी नोट डाउन कर लेना है। Your application number is बताया जाएगा और आपको एक आईडी दिया जाएगा, आपको वो आईडी नोट डाउन कर लेना है या फिर आप स्क्रीनशॉट या फिर अपने मोबाइल में फ़ोटो भी ले सकते हो और उसके बाद आपको ओके के बटन पर क्लिक कर देना है। अब बात आती है एम फिल और पीएचडी स्टूडेंट की। उन्हें पीआरएन नंबर के अलावा रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे एंटर कर देना है। रजिस्ट्रेशन नंबर में अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर कर दीजिए। उसके बाद टैब की प्रेस कीजिए। फुल नेम में अपना पहले सरनेम एंटर कीजिए, फिर मिडल नेम, फिर लास्ट नेम, फिर मदर नेम। अगर फ़ोटो नहीं दिख रहा है तो फ़ोटो अपलोड कर दीजिए। जेंडर भी आपका मेल फीमेल सिलेक्ट कर लीजिए। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जो है आपने यूनिवर्सिटी को रजिस्टर किया था वही आपको यहाँ पे देना है। आपका डिक्लेरेशन ईयर, पासिंग मंथ यहाँ पे एंटर कर दीजिए। और डिग्री टाइप आपको कॉलेज में से चाहिए, पोस्ट से चाहिए, ये आप नहीं सिलेक्ट कर सकते। एम फिल और पीएचडी के स्टूडेंट को यूनिवर्सिटी में से ही डिग्री दिया जाएगा, इसलिए आप थर्ड ऑप्शन यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट चूज़ किया जाएगा। आपको कॉलेज नेम यहाँ पे एंटर कर देना है। फैकल्टी यहाँ पे जो कुछ भी है, कोर्स, क्लास, ग्रेड एप्लीकेबल, ये सब आपको अच्छे से एंटर कर देने हैं। अब रेगुलर डिस्टेंस स्टूडेंट हो या एम फिल और पीएचडी के स्टूडेंट हो, इतना कर देने के बाद, प्रोसीड कर देने के बाद आपको पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट आप एक तो बाय कैश कर सकते हो या फिर ऑनलाइन कर सकते हो। अगर आपने बाय कैश का ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट किया तो आपको फीस रुपीज़ टू फिफ्टी रहेगी। Mode of payment by cash आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद रिसिप्ट नंबर आपको यहाँ पे एंटर कर देना पड़ेगा। उसके बाद रिसिप्ट डेट भी आपको यहाँ पे एंटर कर देनी है। उसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक अलर्ट मैसेज आ जाएगा, once payment is confirmed your application will not be modified, please confirm. अगर एक बार पेमेंट कंफर्म हो गया, आपका एप्लीकेशन फॉर्म मॉडिफाई नहीं किया जा सकता, इसलिए पहले एक बार कंफर्म कीजिए। अगर आप श्योर नहीं हो तो नो करो, अगर श्योर हो तो यस करो। यस करने के बाद आपके सामने एक मैसेज आएगा, फीस डिटेल्स अपडेटेड सक्सेसफुली। आपके फीस डिटेल्स अपडेट हो गए हैं सक्सेसफुली। आप अपना कॉन्वोकेशन फॉर्म प्रिंट कर सकते हो। Your convocation form submitted successfully, ये मैसेज आपको दिखाई देगा। अब लॉकडाउन चल रहा है, आप बाय कैश पेमेंट तो बहुत ही कम स्टूडेंट करेंगे। अगर आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है तो वो आप कैसे करोगे?
ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए आपको फ़ी डिटेल्स में बाय कैश की जगह मोड ऑफ पेमेंट में ऑनलाइन सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सबमिट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। आपने सबमिट बटन पर क्लिक किया, आपके सामने एक अलर्ट मैसेज दिखाई दिया जाएगा जो हमें बाय कैश में दिखाई दे रहा था। Once payment is confirmed your application will not be modified, please confirm. एक बार पेमेंट हो जाएगा तो आपका एप्लीकेशन मॉडिफाई नहीं किया जा सकता। कंफर्म श्योर नहीं हो तो कंफर्म कीजिए, नहीं तो यस के बटन पर क्लिक कीजिए। यस के बटन पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस आएगा, एक्सिस बैंक Shivaji University, आपको सब डिटेल्स दिखाई देंगे, unique reference number, student name, phone, mobile, email, course, college, purpose code, transaction I D, receipt number, amount, आपको यहाँ पे सब दिखाई दिया दिया जाएगा। आप यहाँ पे चेक कर लो पहले। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस आपको पढ़ लेने हैं और टर्म्स एंड कंडीशन के चेक बॉक्स में आपको चेक कर लेना है। आप पेमेंट ऑप्शन इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हो या फिर क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड भी यूज़ करके आप पेमेंट कर सकते हो। अब पेमेंट ऑप्शन अगर आप इंटरनेट बैंकिंग यूज़ कर रहे हो तो पेमेंट ऑप्शन में इंटरनेट बैंकिंग पर क्लिक कीजिए, या फिर अगर आप डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो तो उस पर भी आप क्लिक कर सकते हो, या फिर bill desk, other banks, RuPay card, यहाँ पर भी आप क्लिक करके अपने चॉइस से पेमेंट कर सकते हो। इंटरनेट बैंकिंग में आपको पेमेंट कर लेना है सिंपली और कंफर्म पेमेंट एंड एक्सिस के बटन पर क्लिक कर देना है। अब क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड से पेमेंट कैसे कर लेना है, आपको पेमेंट ऑप्शन में क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड की टैब सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको एक बटन दिखाई दिया जाएगा प्रोसीड टू पे, उस बटन पर आपको वहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस आएगा, merchant name Shivaji University, reference number दिया जाएगा, ट्रांजैक्शन अमाउंट भी आपको बताया जाएगा, कार्ड नंबर जो आपके डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड के ऊपर एक नंबर होता है वो नंबर आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। कार्ड नेम भी आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, रुपे है, वीसा है, कौन सा भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद उसकी जो लास्ट डेट होती है मंथ एंड ईयर में, जो कार्ड के पीछे के साइड में होती है, आपको वो यहाँ पे एंटर कर देनी है। अच्छे से एंटर कीजिए मंथ एंड ईयर देख के। उसके बाद सी वी वी एक कोड होता है हमारे कार्ड पर, वो कोड आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है।
पेमेंट हो जाने के बाद आपके सामने एक मैसेज आएगा, your payment is successful, now you can take final print out and submit to university. आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, आप अपने फॉर्म की फाइनल प्रिंट आउट ले सकते हो और अपने यूनिवर्सिटी को सबमिट कर सकते हो। सक्सेसफुल पेमेंट हो जाने के बाद आपका कॉन्वोकेशन फॉर्म भी सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। प्रिंट आउट लीजिए और सबमिट कीजिए अपने यूनिवर्सिटी को। अगर आपको कॉन्वोकेशन फॉर्म फिल करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों टेंशन की कोई बात नहीं है, आप ग्रीवेंस फॉर्म भी यूनिवर्सिटी को सबमिट कर सकते हो। आपने ये ग्रीवेंस फॉर्म यूनिवर्सिटी को सबमिट कर दिया, आपको यूनिवर्सिटी का टेक्स्ट मैसेज आएगा अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, वहाँ पे आपका जो इशू है वो बताया जाएगा और उसका सोल्यूशन भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो आपको जो मेनू दिखाई दे रहा था, पहले हमने क्या किया, कॉन्वोकेशन फॉर्म में जाकर हम अपना कॉन्वोकेशन फॉर्म फिल कर दिया। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको थर्ड ऑप्शन ग्रीवेंस फॉर्म पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल कर देने हैं। पी आर एन नंबर में अपना P R N number fill कर दो। उसके बाद टैब की प्रेस करो, फुल नेम जो है आपका यहाँ पे आ जाएगा। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, problem in payment confirmation, payment confirm होने की प्रॉब्लम आ रही है, या फिर करेक्शन इन ब्रांच और सब्जेक्ट, करेक्शन इन क्लास और ग्रेड, आपने फॉर्म सबमिट किया है लेकिन आपको करेक्शन है, करेक्शन करना है तो आप correction in mother name, correction in passing year और मंथ या फिर अदर कोई भी प्रॉब्लम है, करेक्शन का भी अगर प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो तो आप यहाँ पे वो सिलेक्ट कर सकते हो। जितने भी आपको प्रॉब्लम आ रहे हैं, मल्टीपल प्रॉब्लम आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद अगर आपके मदर नेम में कोई करेक्शन है तो आप वो सिलेक्ट कर लीजिए। प्रॉब्लम डिटेल्स में आपके प्रॉब्लम डिटेल्स वहाँ पे आपको डिस्कस कर लेना है कि मेरे फॉर्म में मेरा मदर नेम गलत हो गया है, मैं उसे करेक्ट कर लेना चाहता हूँ। ऐसे वैसे आप टाइप कर सकते हो, फॉर्मल लैंग्वेज में टाइप कीजिए। उसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर लेना है। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक टेक्स्ट मैसेज आएगा और आपका इशू सॉल्व किया जाएगा। तो दोस्तों ये रही ऑनलाइन कॉन्वोकेशन फॉर्म फिलिंग की फुल प्रोसेस। आप ये फॉर्म मोबाइल से भर सकते हो या फिर अपना लैपटॉप या फिर कंप्यूटर यूज़ करके भी आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। दोस्तों अभी तक जो दो हज़ार उन्नीस में कॉन्वोकेशन फॉर्म की डेट थी जून से अक्टूबर तक की थी, लेकिन हमारे एग्ज़ाम्स ही अक्टूबर नवंबर में हो गए हैं, तो हमारी कॉन्वोकेशन फॉर्म की डेट एक्सटेंड की जाएगी। जब कॉन्वोकेशन फॉर्म की डेट निकल कर आएगी मैं आपको नोटिफिकेशन दो दे दूँगी। तब तक आप देख लीजिए कैसे फॉर्म फिल करना है और सीख लीजिए और अपना फॉर्म खुद फिल करिए।
अब अब आप एक ग्रेजुएट स्टूडेंट हो, फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो, तो आपको फॉर्म फिल करने आना चाहिए। दोस्तों, आशा करती हूँ आप सबके लिए हमारा ये वीडियो यूज़फुल रहा होगा। अगर यूज़फुल है तो अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कीजिए। अब मिलती हूँ अगली वीडियो में एक नई अपडेट लेकर, तब तक के लिए जय हिंद।